कि नमस्कार आरों के मंत्र में आप सबी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ नीर्जा दोस्तों हमारा आज का जो विशे है उसका नाम है ब्रेन हेम्रेज बहुत ही गंभीर विशे है आखिरासा क्या होता है जिसकी वज़े से ब्रेन की नसों में खोन का सप्लाइब बंद हो जाता है जी हाँ इस विशे पे हम बातचीत करने के लिए आमंत्रित करेंगे जीवा के हेल्थ डारेक्टर और हमारे आयरवेदा गुरू दॉक्टर प्रताप चौहान को डॉक्टर साब नमस्कार आपका सवागें हü Первे हमारे कारेक्रम में बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साब आज का जैसे मैंने का metamara' विशे है brien हेमभीर चीब और यह बहुत ही गंभीर विशे है रहम हम जानना चाहेंगे आप से यह क् का lifeline number जी हां दोस्तों यह जो नबर में आपको बताने वाली यह इस नंबर को आप सभी अपने mobile में save कर लिजी दिस जस्ट लाइग डॉक्ट्र इन यूर पोकेट जब भी आपका मन करें आप जीवा के डॉक्ट्टर को कॉल कर सक्ते हैं जीवा के आपका नाम और नमबर रिजिस्टर करेंगे और फिर आपको कॉल बैक करेंगे और जानेंगे आप से आपके रोग का कारण और बताएंगे आपके रोग का निवारन वो नमबर है 01294040404 जी डॉक्टर साब बात हम कर रहे हैं ब्रेन हैंबरेज की जी सबसे पहले में चाहूंगी आप हमको सभी दर्शकों को समझाईए यह एक्जाटली क्या होता है ब्रेन हैंबरेज देखिये ब्रेन यानिके मस्तिष्क और हैंबरेज यानिके खून का निकलना सिंपल भासा में हमारा जो मस्तिष्क है उसमें बहुत सारी ब्लड वाहिनियां रक्त वाहिनियां आर्ट्रीज उसमें चलती हैं जो ब्लड सप्लाई पहुंचाती हैं बहुत बड़ा हमारा यह ब्रेन जो है एक बहुत बड़ा ओर्गन है और उसमें छोटी-छोटी सी जगे-जगे पर वहा तो जिस टिशू को वह जो रख्त सप्लाई जारी थी, वहां पर खून नहीं पहुंचेगा, और खून नहीं पहुंचेगा, तो वह जो टिशू है वह डेड हो जाएगी, वह हिस्सा ब्रेन का जो है, वह एक तरह से मर जाएगा, और फिर उसमें वहां कोई स्कार पढ़ सकता ह वहां पर सूजन भी हो सकती है, जिसको के हेमोटोमा कई बार बोल देते हैं, तो इसको इस रोक को समझ लेना चाहिए, सिंपल भासा में, बहुत सारे इसके कारण है, कारणों का जिकर भी हम करेंगे विस्तार से, और क्या इसके सिंप्टम्स हैं, कैसे पहचान हैं, आपको तो शयद कोई अंदर ऐसी तकलीफ तो नहीं है, वो भी आपको विस्तार से बताएंगे. जी, डॉक्टर सब, तो वाक्य में ये बहुत ही serious problem है, बहुत ही serious disease है. क्योंकि ब्रेन एक वास्तों में हमारा बहुत important organ है, जैसे heart है, brain है, kidneys है, ये हमारे श्रीर के मुखें अंग हैं, इन में कोई खराबी आजाए, तो थोड़ा serious तो होती है problem है. परिकुल, डॉक्टर सब, तो आईए पहले बात करते हैं, हमारे शो के पहले caller से ज़ड़ चुके हैं. नमस्कार जी. हलो, हांजी स्वागत है, आपका आरोगया मंत्र में अपना नाम बताइए. मेरा नाम राजकुमार है जी. राजकुमार, हांजी कहां से बोल रहे हैं आप? हां मत्यपजर शुच्च और शुच्च शिण से बोल रहा हैं साब. ठीक है पूछिए डॉक्टर प्रताप चहां से अपना सवाल सवाल यह कि हमने जो व्यायाम और रॉनिंग वगरा वेट लिफ्टिंग वगरा जंपिंग वगरा करने से यह जो राइट एंड साइड पर नीचे पेड़ू के या जो आत रहती है जी वह उतर जाने की वच्छे से इसे लंगोट का प्रेव सक किया जा रहा है तो उसके लिए मेन जो इसका कारण है कारण को पहले समझ लिजी वहाँ की जो मास्पेशियां हैं वो कमजूर पढ़ जाति हैं तो वह जो कमजौर हिस्सा है तो उसमें तो अन्तłem आतें बाहर निकल आती तो उसके लिए आपको क्या करना है कि एक तो उस एरिया में जेंटल मसाज करना है, बिल्कुल जेंटल, तिल के तेल से, हाँ, बिल्कुल, दूसरा जो है, आपको अगर ग्रामीन इलाके में रहते हैं, तो एरेंड का पेड होता है, एरेंडी का तेल भी अच्छा रहेगा, और आरेंड के पत्ते जो हैं वो थोड़ा सा उस पर एरेंडी का तेल लगा करके वहां राच को बांध लीजी आप और थोड़ा सा नीचे नीचे भी उसको बांध सकते हैं जहां पर और नीचे जाकर के सूजन पैदा करता है और तीसरी चीज इसमें जो है कुछ आयरवेदिक हरनिया को और इसकी चिकित्सा दी गई है प्रॉपर और पेट साफ रहना चाहिए आपका अगर आंतें आपकी में साफ रहेंगी उसमें गैस नहीं बनेगी कोई मल वहां जमानी होगा तो भी आपको काफी रात मिलेगी और पेट साफ करने के लिए रात को आपको एक चमश तिरफला जरूर लेना चाहिए लेकिन इसका प्रॉपर उपचार भी आयरवेदे की चिकित्सक से मिल करके आप जरूर कराएं आप चाहें तो हमारे यहां फोन करके डॉक्टर से बात कर लें या आपके इलाके में कोई अच्छे वैद हो उनसे मिल करके भी इसका उपचार आप करा सकते हैं ठीक है और जो एरेंड का पता है वो भी चुपड के उसको वहां बांध लीजी थोड़ा सा गरम कर लिजिए तेल को उतना काफी है ठीक है राजकुमाल जी तो आपको जो भी बात यह डॉक्टर चौहान ने बताई है आप उनका पालन कीजिए और अगर आ जूरी है साथ साथ लेना आप किसी भी आयर्वेदिक चकितसक से मिल सकते हैं या जीवा की हेल्प लाइन पर भी कॉल कर सकते हैं हमें कॉल करने का बहुत बात शुक्रिया जी डॉक्टर साब तो हम आप से सबसे पहले जानना चाहेंगे कि वह कौन से कारण है जिनकी वज़ से इस छोटे से ब्रेक के बाद